Good morning student, this is your ninth class chemistry and today we are going to revise our lesson number two. ठीक है, क्योंकि लेसन नंबर वन का मोस्टली पोर्शन कट आउट हो चुका है तो revision हम स्टार्ट कर रहे हैं लेसन नंबर टू से। ठीक है, लेसन नंबर टू क्या है? Is matter around us pure. Lesson number two क्या है? Is matter around us pure, मतलब हमारे आसपास जो मैटर प्रेजेंट है वो प्योर है या नहीं है। ठीक है, मैटर क्या होता है? Anything which occupy space and have weight, जिसके अंदर वेट है और जो जगह घेरता है that is matter. Matter atoms particle से मिलके बना होता है। मैटर के तीन स्टेट होते हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। ये आपका फर्स्ट चैप्टर हो चुका है पूरा। सॉलिड में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होता है as compare to liquid, as compare to gas. Gas में सबसे कम होता है। ठीक है, गैस को लिक्विड में, लिक्विड को सॉलिड में और सॉलिड को दोबारा से लिक्विड में, और आपके जो लिक्विड को उसमें गैस में कन्वर्ट हम कर सकते हैं, इंटरचेंज ऑफ स्टेट हो सकता है। ठीक है, पॉसिबल है। ये हमने फर्स्ट चैप्टर में किया था। तो आपका सेकंड चैप्टर है is matter around us pure. इसमें मैटर की जो प्योर हैं और जो इम्प्योर है उसको प्योर कैसे बदलेंगे वो हम लिखेंगे। ठीक है, वो हम करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ रहा है आपका, आ, सबसे पहला है कि मैटर जो है प्योर, प्योर सब्सटेंस क्या होता है? प्योर सब्सटेंस होता है जब आपके पास same type of particle present होते हैं, same type of particle present होते हैं, एक तरह के पार्टिकल जब प्रेजेंट होते हैं उसको हम बोलते हैं प्योर सब्सटेंस। ठीक है, एक तरह के पार्टिकल जब प्रेजेंट होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? प्योर सब्सटेंस। एक उनका नेचर एक जैसा है, ठीक है, वो प्योर सब्सटेंस है। ठीक है, सब बेसिकली दो तरह के होते हैं आपके, एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स। एलिमेंट्स क्या होते हैं? एलिमेंट होते हैं जब एटम सेम टाइप के होते हैं, जैसे O two, N to, ये आपके एलिमेंट्स हैं। कंपाउंड्स क्या हैं? डिफरेंट डिफरेंट एटम आ जाते हैं। ठीक है, ये प्योर फॉर्म ही है। ठीक है, एलिमेंट्स और कंपाउंड्स। तो ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, इनमें एक से एक टाइप के एटम होते हैं। ठीक है, और ये जो आपके कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया है, ठीक है, ये दोनों प्योर ही हैं, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड पूरा कार्बन डाइऑक्साइड ही है, अमोनिया पूरा अमोनिया के मॉलिक्यूल ही है उसमें। तो ये मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल्स ऑफ एलिमेंट भी बोल सकते हैं हम इसको, और मॉलिक्यूल्स ऑफ कंपाउंड भी बोलते हैं। ठीक है, molecules of element, molecules of compound, molecules of element oxygen, N two, C O two, N H three. ठीक है, उसके बाद मेन जो है इस वो चैप्टर में वो है आपका मिक्सचर।
मेन जो है इस चैप्टर में वो है आपका मिक्सचर। पहले हम टाइप ऑफ मिक्सचर डिस्कस करेंगे, उसके बाद उनको सेपरेट कैसे करते हैं वो डिस्कस करेंगे, ठीक है। पहले खिचड़ी बनाएंगे और फिर खिचड़ी बनाने के बाद उस खिचड़ी के दाने अलग करेंगे, ठीक है। मिक्सचर देखिए, मिक्सचर क्या है। मिक्सचर बेसिकली दो तरह का होता है, होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस। केमिकली अगर हम बोलें कि होमोजीनियस क्या होता है, होमोजीनियस होता है which has the same composition, ठीक है, which has the same composition, उसको हम बोलेंगे होमोजीनियस या फिर यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन भी बोल सकते हैं आप इसको, सेम कॉम्पोजिशन और यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन, यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन। अब यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन का मतलब क्या होता है? यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन का मतलब होता है, अगर मान लो आपके पास एक ग्लास पानी है, उसमें आप शुगर डिज़ोल्व कर देते हो, उसको अच्छे से डिज़ोल्व करते हो, घोलते हो, तो क्या होता है कि आपका जो चीनी है वो अच्छे से डिज़ोल्व हो गई उसमें। अब चीनी की आपने अगर वो नीचे बैठी हुई है that is different thing, अगर पूरी तरह डिज़ोल्व हो गया तब जो उसका अपर लेयर है वो भी मीठा होगा, नीचे वाला लेयर है वो भी मीठा होगा, हम नीचे से पानी लेंगे वो भी मीठा होगा, तो यानी कि मीठा जो है वो थ्रू आउट फैला हुआ है, तो यूनिफॉर्म है वो। यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा, एक सार, एक समान, ठीक है, वो होता है यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन। तो होमोजीनियस में क्या होता है, हमेशा यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होती है, ठीक है। यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन मीन्स कि एक जैसा है सारे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका heterogeneous, heterogeneous mixture. Heterogeneous mixture क्या होते हैं, जिनमें डिफरेंट कंपोजिशन होती है और डिफरेंट प्रॉपर्टी है different location in the mixture, जिनमें डिफरेंट कंपोजिशन होती है। मान लो आपके पास एक गिलास पानी है, आप उसमें मिट्टी डिज़ोल्व करते हो, सैंड डिज़ोल्व कर देते हो उसके अंदर। मिट्टी घोलने के बाद क्या होता है, जो मिट्टी है वो नीचे बैठ जाती है, सैंड जो है वो नीचे बैठ जाती है। अगर आप पानी को ऊपर से टेस्ट करेंगे तो उसमें मिट्टी का टेस्ट नहीं आएगा, ठीक है, नीचे से टेस्ट करेंगे उसमें मिट्टी आएगी आपके मुंह में। तो वो होती है डिफरेंट कॉम्पोजिशन। सॉल्यूशन की अलग-अलग तरह से कंपोजिशन है उसकी। कंपोजिशन मतलब वो एक जैसा नहीं है हर जगह से, हर जगह से वो अलग-अलग है। जैसे इसके अंदर हर जगह से वो सेम होता है, तो इस हेट्रोजीनियस में क्या होता है, वो हर जगह से सेम नहीं होता, वो हर जगह से क्या होता है, अलग-अलग होता है, ठीक है। जैसे मडी वाटर है, पॉन्ड वाटर है, वो कैसा होता है, डिफरेंट कंपोजिशन होती है। मतलब मिक्सचर के अंदर अलग-अलग लोकेशंस पे अलग-अलग नेचर होता है पार्टिकल का, ठीक है। इसमें क्या होता है, चाहे कोई भी लोकेशन हो, ऊपर हो, नीचे हो, बीच में हो, लिक्विड सारा सेम होगा, ठीक है।
तो ये होते हैं होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस मिक्सचर आपके, ठीक है। उसके बाद जो मिक्सचर का कैरेक्टरिस्टिक है वो क्या बोलेंगे आप कि कॉन्स्टिट्यूट में प्रेजेंट इन एनी प्रोपोर्शन, ठीक है। होमोजीनियस हो गए, हेट्रोजीनियस हो गए। तो मिक्सचर जो है, मिक्सचर के अंदर बेसिकली होता क्या है, इसके अंदर हम कितनी भी रेशो में डाल सकते हैं। जैसे कंपाउंड्स होते हैं आपके, कंपाउंड में पर्टिकुलर रेशो होती है। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, इसमें फिक्स रेशो है ना, फिक्स रेशो है। कंपाउंड और मिक्सचर कैसे डिफर करते हैं, इसमें कार्बन और ऑक्सीजन फिक्स रेशो में, मिक्सचर में कोई रेशो फिक्स नहीं होता। कितनी भी अमाउंट में हम कुछ भी मिक्स कर दें वो मिक्सचर कहलाएगा, ठीक है। कितनी भी अमाउंट में हम कुछ भी मिक्स कर दें वो क्या कहलाएगा, मिक्सचर कहलाएगा, ठीक है। तो इसके अंदर जो भी प्रॉपर्टीज़ प्रेजेंट हो, जो भी सॉरी मिक्सचर के अंदर जो भी चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, जो भी पार्टिकल प्रेजेंट होते हैं, हर एक पार्टिकल अपना नेचर दिखाता है। जैसे शुगर है अपना नेचर दिखा रहा है, और आपका पानी है वो अपना नेचर दिखा रहा है, ठीक है। लेकिन कंपाउंड में ऐसा नहीं होता। कंपाउंड में एक पर्टिकुलर नेचर है बन जाता है, इसमें कार्बन का और ऑक्सीजन का अलग अलग नेचर नहीं दिखाई देगा, ऐसा नहीं होता। कंपाउंड में क्या होता है, इस कार्बन डाइऑक्साइड का नेचर दिखाई देगा। होमो मिक्सचर में क्या होता है, ये कंपाउंड है आपका, मिक्सचर में क्या होता है, चीनी अपना अलग नेचर दिखाएगी, वाटर अपना अलग, मतलब मिठास जो आ रही है मिल करके आ रही है ना दोनों की, अलग अलग दोनों का नेचर मिल के काम कर रहा है। लेकिन यहाँ पर क्या हो गया, एक नई आइडेंटिटी बन जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड अलग तरह से बिहेव करता है, कार्बन अलग तरह से बिहेव करता है, ऑक्सीजन अलग तरह से, इन दोनों को मिलके कार्बन डाइऑक्साइड बन जाता है, वो अलग तरह से बिहेव, ये दिखाई नहीं दे रहा। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन और ऑक्सीजन दो हैं, तो कार्बन अलग तरह से बिहेव करता है, ऑक्सीजन अलग तरह से बिहेव करता है, ठीक है। तो इनका क्या है ये, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड अपना अलग बिहेव शो करता है। तो कंपाउंड में जो कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो चेंज हो जाती हैं, लेकिन इसमें मिक्सचर में कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती, हर एक कंपोनेंट अपना वही नेचर शो करता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका किसी भी तरह की एनर्जी जो आप बोलते हैं मिक्सचर बनाते हुए, ठीक है, मिक्सचर बनाते हुए किसी भी तरह की एनर्जी रिलीज़ नहीं होती। मिक्सचर बन गया, एनर्जी रिलीज़ नहीं हो रही है, लेकिन कंपाउंड बनने पर एनर्जी रिलीज़ होती है। कार्बन और ऑक्सीजन को मिला करके अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड बनाते हैं तो मतलब एनर्जी रिलीज़ हो रही है, सॉरी एनर्जी यूज़ होती है उसमें। तो इसमें ना तो एनर्जी, किसी भी तरह की एनर्जी, लाइट, किसी भी तरह का हीट, कुछ भी इवॉल्व या फिर अब्जॉर्ब नहीं होता। मिक्सचर में किसी भी तरह का हीट इवॉल्व या अब्जॉर्ब नहीं होता, लेकिन इसमें कंपाउंड्स के फॉर्मेशन में ऐसा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम मिक्सचर और कंपाउंड में डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं, ठीक है।
मिक्सचर कैसे होते हैं? सॉल्यूशन को छोड़ करके, सॉल्यूशन को छोड़ करके सॉल्यूशंस भी मिक्सचर में आता है। मिक्सचर के टाइप होते हैं ना, सॉल्यूशन, कोलॉइड्स, वो आगे हम पढ़ेंगे, सस्पेंशन। तो सिर्फ सॉल्यूशन को छोड़ के, एक्सेप्ट सॉल्यूशन, सिर्फ सॉल्यूशन जो है वो होमोजीनियस होता है, बाकी जितने भी मिक्सचर होते हैं सारे हेट्रोजीनियस होते हैं। सिर्फ और सिर्फ सॉल्यूशन जो है वो क्या होता है, होमोजीनियस होता है, बा-, बाकी सारे क्या होते हैं, हेट्रोजीनियस होते हैं। और इनको मिक्सचर्स को हम सेपरेट कर सकते हैं फिजिकल मेथड से, लेकिन कंपाउंड को हम सेपरेट नहीं कर सकते, केमिकल मेथड से ही हम उसको सेपरेट कर सकते हैं। तो यहाँ तक आपको रिवाइज करना है। Thank you and have a nice day.